हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका फिर से एक बार SUPER MCK यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाले हैं क्या सच में जो भी बेल्ट्रॉन के डाटा एंट्री ऑपरेटर हैं या फिर बेल्ट्रॉन से जो भी ज्वाइनिंग करते हैं, जैसे चाहे वो प्रोग्रामर हो, आईटी बॉय हो, आईटी गर्ल हो, तो क्या सबकी जो नौकरी है वो 60 साल की पक्की हो गई है या फिर जो भी karyapalak_sahayak हैं उनकी नौकरी 60 साल की हो गई है। जैसा कि आपको हम पहले वाले वीडियो में बताते थे कि जो भी बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट ज्वाइनिंग लेते हैं तो उनके ज्वाइनिंग लेटर पे साफ-साफ लिखा रहता है कि उनका जो नौकरी है 60 साल तक ये सेवा जो है बना हुआ रहेगा। मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि जो हम, जब हम आपको बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट का ज्वाइनिंग लेटर दिखाते हैं तब उसमें साफ-साफ लिखा हुआ था कि 60 साल का नौकरी है। अगर वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर के आप देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे अब आज 8 तारीख है, 8 तारीख 10 महीना 2021 का तारीख आज। आज के पेपर में देखिए क्या लिखा हुआ है और जो पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी हैं उन्होंने क्या कहा है और इसमें नई बात क्या है ये भी आपको हम बताने वाले हैं। और जो लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हुए हैं उनको ये जो न्यूज़ है ये सुबह ही प्रोवाइड कर दिए थे, सारा कुछ प्रोवाइड ये सुबह ही कर दिए थे, लेकिन टाइम का थोड़ा कमी था इसलिए वीडियो को शाम को बना रहे हैं। तो आपको देखिए दो काम करना है। सबसे पहला काम तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, तो जिससे क्या होगा कि आपका कोई भी नोटिफिकेशन होगा बेल्ट्रॉन से जुड़ा हुआ तो आपको तुरंत के तुरंत मिल जाएगा उस ग्रुप में, और वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे मेंबर्स पहले से ही ऐड हैं जो कि आपकी काफ़ी मदद भी करेंगे वहाँ पे। और दूसरा काम आपको ये करना है कि अगर आपको बेल्ट्रॉन से जुड़ा हुआ कोई भी नया अपडेट तुरंत पाना है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे आप देखते हैं क्या-क्या यहाँ पे बातें बोली गई है। तो यहाँ पे देखिए सभी सारे के सारे न्यूज़पेपर में, अ, बहुत सारी ये बात बोला गया था और ऑनलाइन जो सोशल मीडिया होता है वहाँ पे भी सारी बातों को चर्चा किया गया है। तो देखिए इस बात को हम अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करते हैं। तो थोड़ा सा थोड़ा क्लियर किसमें है ये देख लेते हैं। देखिए, देखिए इसमें थोड़ा क्लियर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 60 की उम्र तक सेवा दे सकेंगे karyapalak_sahayak। यहाँ पे देखिए karyapalak_sahayak लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये मत समझिए कि बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट के लिए नहीं है, ये beltron candidate के लिए भी है। देखिए कैसे यहाँ पे आपको और भी आगे बताते हैं कैसे। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ साफ साफ पहले पंचायती राज सम्राट चौधरी ने कहा कि बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन के तहत जिलाधिकारियों द्वारा जिन पंचायतों में karyapalak_sahayak की नियुक्ति की गई है उनकी सेवा 60 साल की उम्र तक रहेगी। तो ये देखिए 60 साल का जो उम्र है ये पहले भी था, karyapalak_sahayak का 60 साल का पहले भी था, लेकिन अब इसमें नया क्या है ये देखते हैं अब। तो अब इन्हें बार बार संविदा के विस्तार लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए यही बात जो है यहाँ पे नया है। नया बात यह है कि पहले क्या होता था कि हर साल यानी हर ईयर में उनका सेवा अवधि विस्तार लेना, लेना पड़ता था कि हमारा जो है ये सेवा अवधि को विस्तार कर दीजिए, अगले साल तक कर दीजिए, हर एक साल पे। लेकिन अब यहाँ पे जो मंत्री जी हैं, मंत्री पं, पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी, इन्होंने कह दिया है कि ये जो है अब ऐसा नहीं होगा, उनकी सेवा 60 साल तक के लिए हो गई है।
और आगे क्या बोला गया है, साथ ही साथ यहाँ पे पंचायती राज विभाग ने यह भी निर्णय लिया कि 60 साल की उम्र तक सेवा बरकरार रखने के साथ ही आकस्मिक अवकाश, आकस्मिक अवकाश जो 15 या 16 दिन का होता है, और उसके बाद अर्जित अवकाश, मातृत्व अवकाश, कृतित्व अवकाश एवं अवैतनिक अवकाश की सुविधा भी इन्हें मिलेगी। यानी कि देखिए जो भी अस्थायी कर्मचारी होते हैं तो सब कुछ अस्थायी कर्मचारी के ही जैसा है, लेकिन सिर्फ संविदा का या आउटसोर्सिंग का एक मोहर या ठप्पा सिर्फ लगाया गया है, बाकी सब कुछ जैसे था वैसे ही है। अभी आपको और भी कुछ बातें बताएंगे, इसमें घाटा ही है और वो घाटा देखिए कैसे हो रहा है ये भी आपको हम बताते हैं। यहाँ पे देखिए हम मेरे पास एक और होगा, ये आपको दिखाते हैं थोड़ा सा। देखिए यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, तीस तारीख का ये पेपर में लिखा हुआ था कि आईटी कर्मियों को एजेंसी के जरिए मानदेय से हर साल हर से सरकार को हर साल सौ करोड़ का नुकसान। और ये देखिए बिहार का ही न्यूज़ है और दैनिक भास्कर यहाँ पे पेपर में आप देख सकते हैं कि तीस सात दो हज़ार इक्कीस को लिखा है। और इस पर हम वीडियो भी बनाए थे, इस पर नहीं बनाए थे, लेकिन इससे रिलेटेड कि बेल्ट्रॉन को कितना घाटा हो रहा है, सॉरी बेल्ट्रॉन को नहीं, बिहार सरकार को कितना घाटा हो रहा है आउटसोर्सिंग के माध्यम से ज्वाइनिंग करवाने। अब यहाँ पे थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या लिखा हुआ है। तो अब यहाँ पे मंत्री ने आगे यह भी कहा कि जिन कार्यपालक सहायकों की नियुक्ति बेल्ट्रॉन के माध्यम से की गई, आगे उन पर भी विभाग द्वारा विचार किया जाएगा। यानी कि जो भी कैंडिडेट बेल्ट्रॉन के द्वारा ज्वाइनिंग लिए हैं तो उन पर भी विचार किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि जो बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट है उन पर विचार नहीं किया जा रहा है, तो उन पर भी विचार किया जा रहा है। और यहाँ पे मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार ग्रामीण क्षेत्र में बसी आबादी के लिए चिंतित रहते हैं, यानी चिंता करते हैं। अच्छा, चिंता करते हैं, कोई बात नहीं। अगर चिंता करते होते तो जो तिहत्तर सौ ग्यारह बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट हैं तो उनको दो से दो साल लगभग बीत चुके हैं, अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुआ पूरा। तो अगर चिंता करते होते तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता। चलिए कोई बात नहीं। अब इसके आगे देखते हैं, इसी के तहत बिहार को बिहार की सभी पंचायतों में लोक सेवा का अधिकार अधिनियम को लेकर आरटीपीएस काउंटर की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। चलिए, और यहाँ पे आरटीपीएस काउंटर का जो है उपलब्ध करा दिया गया है, जहाँ पे आप लोग जातीय वासिया ये सब बनवाते हैं। इसको इसके संचालन की जिम्मेदारी कार्यपालक सहायकों की है, यानी कि जो बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट हैं या फिर karyapalak sahyak हैं तो उन्हीं को ये काम जो है दिया गया है। जैसा कि आपको पता होगा कि आरटीपीएस में भी कुछ कुछ लोगों का ज्वाइनिंग हो चुका है। मालूम हो कि वर्तमान में छिहत्तर सौ से अधिक karyapalak sahyak कार्यरत हैं, यानी कि अभी छिहत्तर सौ से अधिक karyapalak sahyak हैं। यहाँ पे देखिए बेल्ट्रॉन की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे karyapalak sahyak की बात हो रही है, जो कि बीपीएसएम के थ्रू ज्वाइनिंग होता है, जिनमें करीब साठ प्रतिशत की नियुक्ति bpsm मिशन के तहत की गई है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, जितने भी यहाँ पे छिहत्तर सौ जो हैं उनमें से साठ परसेंट bpsm की तरफ से किया गया है। दोस्तों आज की वीडियो में ये बता रहे थे आपको कि ये कुछ ना कुछ अच्छी खबर ही है, तो आगे चल के जो भी बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट हैं उनको भी ये सुविधा मिल सकता है। और वैसे भी पहले से ही सुविधा मिला हुआ है बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट को कि साठ साल तक का नौकरी है, उसमें साठ साल तक सेवा विस्तार आप लोग का करते कर दिया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, और चलिए मिलते हैं अगले अपडेट में कुछ नई अपडेट के साथ, कुछ अच्छी खुशखबरी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
अगर आपको पढ़ना है तो यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं। यहाँ पे देखिए, आप इसको पढ़ लीजिए, पढ़ना चाहते हैं तो।